जिन्दिगी जीना बहुत मुश्किल हो गया है क्योंकि फैटी लिवर हो जाने के बाद भी शराब नहीं छोड़ता अल्काहॉलिक फैटी लिवर की वज़े से कब से हॉस्पिटल में पड़ा है ये सब आपने सुना होगा और देखा भी होगा पर क्या आप इनके रीजन्स जानते हैं और आप क्या ऐसी गलती कर रहे हैं कि ये बिमारी आपको हो सकती नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर आशीश रतूडी और एक बार फिट से सवागत करता हूँ आप सभी का सदकरतार वेलनेस शोपर इस वीडियो में मैं आपको शराब चुडाने का असान तरीका और अपने लीवर को बचाने का उससे भी असान तरीका बताने वाला इनमें होने वाला डेमेज हमें बहुत आखरी की स्टेश तक भी पता नहीं चलता भारत में लगबख हर साल धाई लाग से भी ज़्यादा लोग इन बिमारियों के चलते अपनी जान से हाथ धो बैटते हैं जो सबसे ज़्यादा शराप के कारण होती है अगर आप या आपका कोई रुजाना ड्रिंक करते हैं तो हो सकता है उन्हें फैटी लिवर हो इसमें शरीर में लिवर की जगए यानि की अपर राइट एंड एरिया में सूजन देखने को मिलती है इसके अलावा बिना किसी इरियजन के वजन कम होना, तुचा पर लाल चत्ते होना, पाचन में गडबड़ी होना, कब्स, जॉन्डिस और पीलिया तक हो सकता है खून की उल्टी आना, यूरीन का कलर डार्क हो जाना, ये सब भी देखने को मिलते है साथी साथ, पेट में पानी आने लगता है, और यही पानी शरीर के दूसरे हिस्सों में भी पहुंच सकता है इससे शरीर में जगए जगए पर सूजन आ सकती है कई बार तो शरीर के अंदुरनी हिस्से में ब्लीडिंग होने लगती है इससे यूरीन में ब्लट दिखने लगता है चोटी मुटी चोट लगने पर भी खून ज्यादा बहने लगता है आप डायविटीज के मरीज तक बन सकते हैं क्योंकि पैंकिरियास तो सिर्फ शरीर में इंसुलिन बनाता है इनकी बॉडी में कितनी ज़रुवत है यह लीवर तै करता है तो यानि लीवर प्रॉब्लम्स मतलब डायविटीज प्रॉब्लम्स लीवर हमारे शरीर में हॉर्मोनल बैलेंस को भी बिकार सकता है इसलिए सवाल उठता है कि लीवर केर और डीटॉक्सिफिकेशन एग्जेक्ली किस स्टेज पर स्टार्ट करें इसके लिए आपको केस थियोरी को फॉलो करना चाहिए और खुझ से ही चार सवाल पूछने चाहिए अगर इन सवालों में से आपकी दो जवाब भी हाँ है तो आपको लीवर केर और डीटॉक्सिफिकेशन की ज़रूरत है जब आपके लीवर में 5 से 10 परसेंट वेट फैट का हो तो समझ जाएए कि आपको फैटी लीवर हो चुका है और अगर काम यहीं पर शुरू नहीं किया तो आपको फैटी लीवर स्टेज 2 हो सकता है इसमें फैट कंटेंट 10 तू 20 परसेंट तक चला जाता है और अगर इस लेवल पर भी लीवर केर और डी टॉक्सिफिकेशन स्टार्ट नहीं किया गया हो तो व्यक्ति को हेपेटाइटीस और लीवर कैंसर तक हो सकते हैं इसमें व्यक्ति के लीवर का 66 परसेंट पढ़ जाता है Hepatitis की stage तक आते आते व्यक्ति को hospitalization की जरुद भी पढ़ सकती और ये काफी घातक इस्तिती भी हो सकती है इसमें आप ऐसे समझिए कि liver खुद से restore होने की capability खो देता है और इसे हम great 3 fatty liver भी कहते हैं पर इस stage तक पहुंचना ही क्यों है जब आप रोजाना liver care का इस्तमाल करके अपने liver को ना सिर्फ साफ कर सकते हैं बल्गी damaged cells को repair भी कर सकते हैं और इससे आप अपने damaged liver को तुबारा restore कर सकते हैं और साथ ही अगर आप fatty liver की stage पर शराप छोड़ दे तो बहुत ज़ादा संभावना है इन सबकी इस्थितियों से भी बच सकते हैं liver की stiffness, scarring और सूजन का पता लगाने के लिए व्यक्ती fibroscan और SCPT का test करा सकते हैं Just because आपको symptoms नहीं दिख रहे हैं That doesn't mean कि आप heavy drinking करे जाएं और अगर आप कर भी रहे हैं तो नियमित रूप से आपको liver detox करने की ज़रद बहुत ज़ादा है Liver detox करने से आपके liver में जमे सभी विशैले पदार बहार निकलते हैं और शराप से हुए damage की recovery होती है तो आई ये अब जानते हैं कुछ घरेलू उपायों के बारे में जिनसे आप liver को साफ कर सकते हैं जब liver detoxification की बात की जाए तो सबसे पहले milk thistle का जिकर आता है यह एक प्रकार का पौदा है जिसकी लंबाई 5 से 10 फिट होती है इसके बीचों में silimerine नामका एक compound पाया जाता है ये आपके liver में कमजोरी को दूर करता है इसमें मौदूद antioxidants का sports person और बहुत सारे athletes इस्तमाल करते हैं वे अपनी चोड, बिमारी, internal injuries और infection से खुद को जल्दी recover करने के लिए इसका use करते हैं और खासकर शराब संबंदी damage को ठेक करने में वहीं आप भूमी आमला का इस्तमाल भी कर सकते हैं जो 40 cm तक height में जा सकता है इसकी oval shape leaves होती है इसमें मिलने वाला phalanthine compound detoxification में काफी फाइदे मंद होता है आप पुनरनवा का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसमें मिलने वाले पुनरनवीन compound से आप ना सिर्फ liver detoxify करेंगे बलकि आप शरीर के सभी body parts को detoxify भी कर सकते हैं तो देखें दोस्तों अगर आपको लगता है कि ये सभी plants आपको ढूनना बहुत मुश्किल रहेगा तो बिल्कुल जिंता करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि हम आपके लिए लाए हैं liver care इसमें आपको milk thistle, उनरनवा और भूमी आवला के अलावा black pepper, आवला, कास्नी और vitamin E के extracts भी मिलते हैं बलक पेपर में मिलने वाला pipe rin enhance करता है bio availability of certain nutrients जो मदद करते हैं आपके liver के healthy cells को promote करने में आवला में मौजूद quercetin and gallic acid आपके शरीर में toxins को metabolize करता है dandelion bile production को बढ़ाता है, इससे liver toxins को remove करता है कुटकी में मौजूद quercetin, liver में ice oxygen को कम करता है कास्नी liver cells को alcohol से जुड़े damage से बचाता है यानि दिन में liver care की दो capsules गरम दूद के साथ लेने से आपके liver की overall health improve होगी liver care का रोजाना सेवन आपके liver को केवल शडाप समंधी समस्याओं से नहीं बलकी fatty liver और bile समंधी समस्याओं से भी बचाता है ये आपके शरीर में healthy liver cells को बढ़ा कर आपके liver की overall health को promote करता है ये है 100% natural medicine जो inflamed liver की health को recover करने के लिए ही बनाई गई है तो दोस्तों अपने liver को alcohol damage से बचाने के लिए और चॉंडिस management के लिए आप स्क्रीन पर दियेगे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और आज ही अपनी खर बंगवा सकते हैं liver care